नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। उम्मीद करता हूं कि आप रेगुलरली Nifty और bank Nifty के एनालिसिस की वीडियो को वॉच कर रहे होंगे। अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन प्रेस रखिए ताकि ये इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। बाजार में काम कर रहे हैं, चाहे आप स्टॉक्स में काम करें, चाहे किसी भी चीज़ में काम करें, आपको बाजार का रुख पता होना ही चाहिए। अगर Nifty और bank Nifty का रुख पता है तो आप बहुत सारी चीज़ों को अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं। कल हमने बहुत क्लियरली कहा था कि 17,030 के आसपास की जो कल की क्लोजिंग थी Nifty की, वहीं से बाजार को ऊपर जाना था। एक छोटा सा स्टॉप लॉस बाजार में हमको लेना था। अगर देख सकते हैं तो ये कल की कैंडल है। हमारी कल की क्लोजिंग थी 17,033.60 की और 17,030 मतलब सिर्फ तीन रुपये साठ पैसे का स्टॉप लॉस था हमारा। बहुत ही क्लियर थे, कल ये लेवल आपको दे दिया गया था। और ऊपर के जो टारगेट्स थे हमारे that was 17,161 and 17,292। 292 तो नहीं हुआ बट बाजार उसके नीचे भी नहीं गया और हाई लगाया 250 के आसपास का। बट बहुत अच्छा होता है 17,030 से लेकर 17,250 के आसपास का मोटा मोटा फिर से 200 पॉइंट्स डेली आपको 150 से 200 पॉइंट्स के Nifty के पॉइंट्स कैसे लेने हैं, मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ, ये एनालिसिस शेयर करने की कोशिश करता हूँ। This is my analysis, this is my observation, please do your own analysis before taking any any trade, right? ठीक है, तो यहाँ पे अब बाजार कैसा दिखाई देता है गाइस। अगर आप दोस्तों अगर आपको लगता है कि मेरे एफर्ट आपको पसंद आते हैं, ये कंटेंट आपको पसंद आता है, मेरी मेहनत आपको पसंद आती है, तो प्लीज मोटिवेट करने के लिए लाइक को जरूर प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को ताकि सभी अपडेट्स आपको टाइम पे मिलते रहें। और हाँ, रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक वीडियो के नीचे दिया हुआ है। और अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के बेस्ट डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट खोल लिया जाए, जिसमें Zerodha, Angel Broking, Paytm Money, StoxKart, Upstox और भी बहुत सारे लिंक्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं, तो जहां आप चाहते हैं अपना फ्री डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं और आज ही अपने ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की शुरुआत को कर सकते हैं। देखेंगे तो सिंपल सा एनालिसिस आपको कहता है कि बाजार जब एक हायर लो और हायर हाई का पैटर्न बनाने की कोशिश करे तो हो सकता है कि रिवर्सल आए। ये हनी ट्रैप भी हो सकता है क्योंकि जब बाजार एक लोअर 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 हाइज बनाता है, वो बाजार चल रहा होता है, तो जब करेक्शन बाजार में चल रही होती है, करेक्शन में एक अप ट्रेंड की शुरुआत कहीं ना कहीं से होनी ही होती है। तो यहाँ पे अब mother of all supports will be 17,030, जी हाँ 17,030 को आप दिमाग में रखिए। जब बाजार इसको तोड़ेगा तो फर्दर करेक्शन आएगी, आप समझ, नहीं तो बाजार इसी रेंज में आपको पैसे देता रहेगा। 17,030 के आसपास आता है, वेट कीजिए, अपॉर्चुनिटी की बाय करने की कोशिश कीजिए। 17,300 के आसपास जाता है, बुक करने की कोशिश कीजिए क्योंकि ये 200 पॉइंट की रैली बहुत बड़ी है। अगर एक Nifty के लॉट में आपको दस दस हज़ार रुपये कमाने को मिलते हैं तो इससे अच्छी ट्रेडिंग नहीं हो सकती। खराब से खराब बाजार में you get this opportunity, है ना। You should do proper analysis, उसके बाद आपको ट्रेडिंग करने में कोई परेशानी नहीं रहेगी। तो कल के लिए हमारे ये लेवल क्या रहेंगे, बहुत क्लियर है कि यहाँ पे एक अच्छा खासा बुलिश फॉर्मेशन दिखाई दिया। अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा अपना ट्रेंड को कंफर्म करने की कोशिश करें हैकनिशी से, तो हालांकि सेल एक कंटिन्यूएशन ट्रेंड में है, सेल को जो हैकनिशी के हिसाब से है, बट अगर वहीं छोटे टाइम फ्रेम में जाने की कोशिश करें तो यहाँ पे हमें एक अच्छा खासा बाइंग का अप ट्रेंड दिखाई दे रहा है, बाइंग का ट्रेंड दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बाइंग कंटिन्यू होती दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे बेसिकली अब जो लेवल रहेगा, ये लेवल जो ये लेवल अगर आप देख सकते हैं सत्रह हज़ार तीन सौ, सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास का जो लेवल है, ये बहुत ही क्रूशियल लेवल है। अब यहाँ के लिए 17,300, ठीक है, ये level, this level will be 17,300 will be a tough resistance for Nifty. ये क्रॉस करते ही अगला जो पड़ाव रहेगा वो रहेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास का। सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास अगर आपको याद हो, सत्रह हज़ार पाँच सौ छप्पन ये हमारा लेवल था। यहाँ पे हम एक अगला पड़ाव लेंगे, अगली तेजी जो होगी सत्रह हज़ार पाँच सौ छप्पन के ऊपर ही होने वाली है, उससे पहले नहीं होगी। तो प्लीज इस रेंज में आप ट्रेडिंग बहुत ही खूबसूरती से कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं bank Nifty का क्या हाल है। bank Nifty में हमारा एनालिसिस क्या था। bank Nifty में भी हम बहुत ही ज़्यादा क्लियर थे कि बाजार कैसे चलने वाला है। यहाँ पे bank Nifty का जो breakout था पैंतीस हज़ार सात सौ बीस के ऊपर में था, बहुत ही क्लियर था। यहाँ पे कल की क्लोजिंग थी पैंतीस हज़ार सात सौ अस्सी, मतलब सिर्फ साठ रुपए का स्टॉप लॉस bank Nifty में गाइस, और वहीं से bank Nifty बहुत ही शानदार तरीके से ऊपर जाती हुई दिखाई दी। एक अच्छा खासा हायर लो का पैटर्न दिखाई दे रहा है। हायर हाई तो थर्ड सीरीज में तो नहीं बना, बट फिर भी एक अप ट्रेंड की शुरुआत दिखाई दे रही है। करेक्शन में अप ट्रेंड मतलब एक बाउंस बैक आप इसको कह सकते हैं। तो ये इस बाउंस बैक को आपको प्ले करना आना चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली जो हमारा अब जो स्टॉप लॉस रहेगा वो ये जो ये स्विंग लो था, this is thirty five thousand five hundred के आसपास में, पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार तीन सौ पकड़ लीजिए, पैंतीस हज़ार पाँच सौ पकड़ लीजिए। तो बेसिकली ये जो लेवल रहेगा हमारा, ये हमारा अब आने वाले दिनों के लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। पैंतीस हज़ार पाँच सौ टूटेगा तो फर्दर करेक्शन लेंगे। तो this will be a very very strong strong support for bank Nifty now. और ऊपर में जो लेवल हमारा रहने वाला है वो क्लियरली अब छत्तीस हज़ार चार सौ चौरानवे, छत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास की आज की क्लोजिंग है। मैंने आपको बहुत ही क्लियरली कह दिया था कि आने वाले दिनों में bank Nifty यहाँ तक आराम से चली जाएगी। यहाँ पे अब जो नेक्स्ट पड़ाव रहेगा वो छत्तीस हज़ार छः सौ सत्तर, छत्तीस हज़ार छः सौ सत्तर के ऊपर में फर्दर तेजी देखने को मिलेगी। नहीं तो यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग का सिनेरियो देखने को मिल सकता है। ये एक रेंज है जहाँ पे bank Nifty ट्रेड कर सकती है। तो यहाँ पे जो स्टॉप लॉस आपको लेना हुआ, बहुत ही छोटा सा स्टॉप लॉस आपको देता हूँ छत्तीस हज़ार चार सौ साठ का। छत्तीस हज़ार चार सौ साठ का ट्रेडिंग स्टॉप लॉस होगा। अगर खुलते बाजार नीचे की तरफ खोलता है, साइड हो जाइए, बाजार के करेक्शन का वेट कीजिए, एक बाउंस बैक का वेट कीजिए। नहीं तो बाजार ऊपर में अगर आपको प्ले करना है छत्तीस हज़ार चार सौ सत्तर, खाली पच्चीस पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ में यहाँ पे निफ्ट, bank Nifty को प्ले कर सकते हैं ऊपर के लेवल के लिए। ऊपर के लेवल जो रहेंगे छत्तीस हज़ार छः सौ सत्तर, छत्तीस हज़ार आठ सौ पैंसठ और सैंतीस हज़ार। तो ये हमारे आने वाले दिनों में ट्रेड रह सकता है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा, ये एनालिसिस आपके काम आ रही होगी। अपनी एनालिसिस से मैच करके ही ट्रेड लें। और दोस्तों, बिना सीखे बाजार में काम मत कीजिए। बाजार को बदनाम करना बहुत आसान है कि मेरा यहाँ पैसा लग गया, बाजार फिर से टूट गया, फिर से करेक्शंस हो गई। मैं हमेशा से कहता हूँ, corrections are always opportunity to buy stocks at cheaper prices, cheaper valuations, easy valuations. अगर आप बाजार को नहीं समझते हैं, बाजार की वैल्यूएशंस को नहीं स्टडी कर सकते हैं, तो कम से कम करेक्शंस का वेट कीजिए, पैसे को थोड़ा स्पेयर कीजिए, मनी मैनेजमेंट के साथ काम कीजिए, फाइनेंशियल डिसिप्लिन होल्ड कीजिए। बाजार बहुत ही शानदार है, हर मौके पे हर लेवल पे आपको पैसे बना के देगा, बट शर्त है आपकी जेब में पैसा होना चाहिए और आप उस करेक्शन के लिए तैयार बैठे होने चाहिए। अगर आप डरेंगे बाजार की करेक्शन से तो आप बाजार में कुछ नहीं कर सकते। तो गाइस, जैसा मैं हमेशा से आपको मोटिवेट करता हूं कि बाजार खराब नहीं है, आज फिर आपको कहता हूं बाजार खराब नहीं है। किसी भी भाव पे बट आपको ट्रेड करना आना चाहिए, क्या लेना है, क्यों लेना है, कब लेना है और क्या एनालिसिस करके लेना है, ये आपकी बहुत एनालिसिस का फंडा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एनालिसिस करने के लिए बहुत लंबे चौड़े टूल्स है। फॉर एग्जांपल देखिए ये कितना बड़ा टूल बॉक्स है, कितनी बड़ी टूल्स हैं हमारे पास में। आप कुछ भी लगाना चाहे बाजार को कंफ्यूज करने के लिए आप कैसे भी यूज़ कर सकते हैं। लोगों को लगे पता नहीं हम क्या काम कर रहे हैं, कितनी बड़ी एनालिसिस करने की कोशिश करें, क्या क्या नहीं लगा सकते बाजार के ऊपर में, सब कुछ लगा सकते हैं आप। कहीं से कुछ भी लगाने की कोशिश कीजिए, लोगों को लगे पता नहीं कितना भारी भरकम एनालिसिस है, बट बाजार सिर्फ एक नंबर गेम है। बाजार को इन नंबर्स को आपको पहचानना आना चाहिए, बाजार कैसे काम करता है वो पता लगना चाहिए। अगर आप प्रोफेशनली सीखना चाहते हैं, हमारी क्लासेस पूरे इंडिया में होती रहती हैं, आप दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी नेक्स्ट क्लासेस कब हैं, वो हो सकता है आने वाली क्लासेस हमारी शायद दिल्ली में हो दिसंबर में, एकमात्र क्लास होगी दिल्ली में। स्केड्यूल अभी तय नहीं किया है, बट मोस्ट प्रोबेबली शायद दिल्ली को हम प्लान कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी दिनों से मैसेज आ रहे हैं कि इससे दिल्ली क्लास कीजिए, और उसके बाद नेक्स्ट क्लास हमारी जनवरी में होगी। और अगर आप बुकिंग कराना चाहते हैं या डिटेल्स जानना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यूट्यूब का एक एल्गोरिथम है कि अगर जिस वीडियो पे सबसे ज़्यादा लाइक्स होते हैं तो यूट्यूब को लगता है कि हाँ इस वीडियो के पे एंगेजमेंट अच्छी है, लोगों को ये पसंद आ रहा है। तो अगर आपको लग रहा है कंटेंट किसी के काम आ सकता है तो प्लीज़ सबसे पहले लाइक प्रेस कीजिए, उसके बाद ही आगे बढ़िए। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं किसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। Thank you so much and bye bye, जय हिंद।